नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका भाई प्रतीक मलिक और स्वागत करता हूं आपका आपके अपने YouTube channel tcf prateek malik पर। और जैसा कि आप सबको पता है कि हमारा 6 क्लासेस का 6 लेक्चर का math pedagogy कोर्स चल रहा है। उसके अंदर से हमारे 3 लेक्चर हो चुके हैं, आज चौथा लेक्चर है और चौथे लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे टीचिंग लर्निंग मटेरियल जो मैथ्स के अंदर यूज़ किया जाता है इसके बारे में। चलिए सबसे पहले ये देख लेते हैं कि कितने क्वेश्चन यहाँ आए हैं। देखिए 20 क्वेश्चन अभी तक पेपर 1 के अंदर TLM से पूछे गए हैं। अब थोड़ी देर रुकिए, कुछ चीज़ें मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा। KVS की अगर आप तैयारी करें, KVS में इंटरव्यू होता है, आपको पता होना चाहिए, और वहाँ ये दो टॉपिक आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, TLM और कंसेप्ट बेस्ड। इंटरव्यू के अंदर आपके यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। इसके अंदर होगा कि आप बताइए कैसे पढ़ाएंगे और इसके अंदर होगा कि आप किन चीज़ों का यूज़ करके आप बच्चे को ये चीज़ें पढ़ाएंगे। तो ये दोनों चीज़ें आपको ज़रूर पता होनी चाहिए। और एक और गारंटी लेता हूँ, देखिए यहाँ ही मेरा जो एक्सपीरियंस है कि मैं टीचर खुद हूँ, मैं आपको बता सकता हूँ, ठीक है। बाकी अगर आप जाएंगे यूट्यूब पर तो आपको मैक्सिमम वो टीचर आपको पढ़ाते हुए मिलेंगे जो या तो उन्होंने खुद जॉब कभी की नहीं है या उनको मिली नहीं है, ठीक है। तो वो आपको ये चीज़ें इतनी प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं दे पाएंगे। तो इस वीडियो को ज़रूर ध्यान से समझना और देखना, ठीक है। तो चलिए, क्योंकि YouTube पे पढ़ाना अलग है और रियल लाइफ में बच्चों को पढ़ाना अलग है, और अभी हम यही बात कर रहे हैं कि उन बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे। तो इस चीज़ को प्लीज़ ध्यान से देखना, तभी आप कर पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हाँ, एक चीज़ और बता दूं, अगर आपको ये और एक्स्ट्रा पढ़ना है तो भैया मैं एक सजेस्ट करूंगा, NCERT official YouTube channel है NCERT का खुद का, वहाँ से आप सजेस्ट वहाँ से कर लेना, या उनकी एक वीडियो है उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वो आप देख सकते हैं। 1.5-2 घंटे की एक वीडियो है जिसके अंदर उन्होंने भी चीज़ें बताई हुई हैं, ठीक है, तो वो देख लेना। उसके अलावा भाई मैं अगर कुछ समझते हो मुझे कि मैं बढ़िया गाइड करता हूँ आपको, तो किसी का देख मत लेना, सारे कंसेप्ट की ऐसी करके रख देंगे, कुछ समझ में नहीं आएगा। और अगर कुछ समझ में आया तो वो गलत गलत बता देंगे या कोई रटी रटाई चीज़ें बताएंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों में अगर आपको रियल में चीज़ें देखनी है तो आप वहाँ से देखिएगा, ठीक है। चलिए NCERT official का मैं लिंक आपको दे दूंगा। Dominos, देखिए Dominos क्या होता है। Dominos आपका है, देखिए इसको डोमिनो कार्ड्स भी कह देते हैं, Dominos नंबर्स भी कह देते हैं, कुछ भी कह देते हैं इसको। तो देखिए ये जो फोटो मैंने ले रखा है ये एक्चुअली NCERT की वेबसाइट से ही है। NCERT ने खुद ये डेवलप किए हैं Dominos बच्चों के लिए। अब एक बात बता दूंगा, जो रियल Dominos होते हैं और जो NCERT ने Dominos किए हैं उसके अंदर एक डिफरेंस है। जैसे यहाँ पे आपको नंबर लिखे हुए दिखेंगे, जो रियल वाले होते हैं उसके अंदर दोनों तरफ डॉट होते हैं, जैसे ये डॉट है ना, ये डॉट है, इसी तरह से उसके अंदर दोनों तरफ, इसके पीछे भी डॉट ही मिलेंगे। लेकिन जैसे यहाँ पे, यहाँ क्या कर दिया इन्होंने, यहाँ नंबर दे दिया, ठीक है, तो ये रियल नंबर नहीं होता वहाँ पे, ठीक है, क्योंकि आप पलट के देख लो, कैसे भी देख लो, आपको बस डॉट गिने जाएंगे, तो इस वजह से रियल वालों में यही होता था। लेकिन एनसीईआरटी ने क्या किया, एनसीईआरटी ने एक तरफ तो डॉट दे दिए और एक तरफ उन्होंने नंबर दे दिए। अब आपको बता देता हूँ, यहाँ 0 से लेके 9 तक डॉट होते हैं आपके, 0 से लेके 9 तक डॉट होते हैं, टोटल 55 होते हैं आपके Dominos. आपको ये भी पता होना चाहिए, ये बस उसके लिए बता रहा हूँ, ये इंटरव्यू वगैरह के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। आपका Ctet के अंदर क्वेश्चन कैसे आता है कि Dominos से आप क्या क्या पढ़ा सकते हैं, तो ये समझ लो। तो भैया देखो, नंबर सेंस आपकी यहाँ से डेवलप हो जाएगी बच्चे की, बच्चे को पता चल जाएगा कि ये डॉट हैं, डॉट को वो गिनेगा इस तरह से, इस तरह से उसको गिनती भी आएगी, नंबर सेंस के बारे में पता चलेगा। इसी तरह से उसको एडिशन और सब्सट्रैक्शन के बारे में पता चलेगा। एडिशन और सब्सट्रैक्शन कैसे, कि जैसे अगर मान लो मैं ये कहूँगा कि बताओ इसके ऊपर कितने डॉट हैं टोटल, तो बच्चा गिन के बताएगा 8 हैं सर, कि 2 + 6, ठीक है, तो गिनेगा वो इस तरह से। इसी तरह से उसको एडिशन फैक्ट भी पता होंगे, जैसे मैंने बताया था ना एडिशन फैक्ट क्या है, 4 4 किन किन का जोड़ हो सकता है, 1 + 3 का हो सकता है, 2 + 2 का हो सकता है, 0 + 4 का हो सकता है। तो बच्चे को दे दिए, Dominos निकाल के दे दिए, उनको कहा कि ऐसा कार्ड निकालो जिसके अंदर 6 आपको बिंदु मिले। तो बच्चे ने एक कार्ड निकाला जिसके ऊपर 0 और 6 है। जैसे कि अगर मैं ये बताऊं कि ये Dominos कौन सा है, 0 और 1 का है, तो इसी तरह से उसने निकाल लिया 0 और 1 का कार्ड, 0 और 6 का कार्ड। इसी तरह से दूसरे बच्चे ने निकाल लिया 1 और 5 का कार्ड, 5 और 1 का कार्ड और 1 और 5 का कार्ड सेम होता है, इसीलिए हमारे 100 Dominos नहीं होते, हमारे 55 होते हैं, ये बात भी ध्यान रखना, ठीक है। 1 और 5 का भी वही कार्ड होगा जो 5 और 1 का होगा, आया समझ में। तो इसी तरह से बच्चा 2 + 3 का, 2 + 4 का निकाल लेगा 6 के लिए, तो इस तरह से वो गिनती करना भी सीख जाएगा, आया समझ में। एडिशन फैक्ट भी उसको पता चल जाएंगे। तो ये छोटे बच्चों के लिए हैं, पहले और दूसरी वाले बच्चों के लिए हैं ये मटेरियल्स। फिर आपका आता है नंबर कार्ड्स, समझ लेना भाई ये चीज़ें। अब देखो एक चीज़ और बताता हूँ, अब ये भी बताता चलूँगा, कई बार ऐसे हो जाते हैं कि भैया जो ब्लाइंड बच्चे हैं उनके लिए कौन से हेल्पफुल होते हैं। तो ये बस दिखने के लिए बिंदु लगे होते हैं, ये कोई ब्रेल लिपि की तरह उभरे हुए नहीं होते, ये समझ लेना इन चीज़ों को। तो जो हमारे बच्चे होंगे जिनको दिखाई नहीं देता वो इन Dominos से नहीं कर सकते। इसी तरह से नंबर कार्ड्स, नंबर कार्ड्स क्या होते हैं कि जैसे कार्ड होते हैं, कार्ड के ऊपर 1 2 3 है, इस तरह से आपके पास बहुत सारे कार्ड होते हैं, जैसे ये रखे हुए हैं यहाँ पे कार्ड। अगर ये कार्ड जब एक जगह लगे होते हैं तो उसको number chart कहते हैं, समझ में आया। अभी तो एक काट काट के अलग रख दिए, जब ये एक साथ होते हैं तो उसको क्या कहते हैं, number chart कहते हैं। एक चार्ट के ऊपर नंबर लिखे हुए हैं, ठीक है, 50 तक 100 तक कितने तक भी होते हैं। हमारे नंबर कार्ड मेनली 50 तक होते हैं। नंबर कार्ड कहाँ तक होते हैं, 50 तक होते हैं, लेकिन जो number chart होता है वो मेनली 100 तक हो जाता है, ठीक है।
तो इसके अंदर क्या चीज़ होता है, इसके अंदर बच्चा क्या क्या सीख पाएगा, सबसे बड़ी बात तो यही है, नंबर पैटर्न सीख पाएगा कि एक पैटर्न में लगा दिया 1, 11, 21, 31, 41, तो इस तरह से बच्चे को पैटर्न के बारे में पता चलेगा। आइडेंटिफिकेशन, अब नंबर लिख दिया उसको कहा 23 ढूंढ के दिखाओ, तो आइडेंटिफाई करके बताएगा कि कहाँ पे 23 है। इसी तरह से संख्या की पहचान होगी उस बच्चे को, ठीक है। एडिशन और सब्सट्रैक्शन भी कर सकता है वो यहाँ से नंबर कार्ड से कि 2 + 3, ठीक है, 5 हो गया मेरा, कि 2 के अंदर मैंने 1 2 3, ठीक है, यहाँ मैं जोड़ा तो यहाँ कूद गया। तो जो जैसे जो नंबर लाइन के अंदर जो काम था वो यहाँ नंबर कार्ड से भी बच्चा कर सकता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। टाइल और tangram, समझो भाई टाइल और tangram क्या होते हैं। देखिए आपके बहुत सारे शेप्स होते हैं, उनको काट काट के रखा होता है। जब वो थोड़े से मोटे होते हैं तो उनको टाइल्स कह देते हैं, जब वो पतले होते हैं तो उनको टेनग्राम्स कह देते हैं, जैसे ये पड़े हुए हैं कटे हुए, ठीक है। तो यहाँ से बच्चा क्या क्या सीख सकता है, 2D shape सीख सकता है। आपको बताया था ना 2D shapes कौन सी होती है, 3D shapes कौन सी होती हैं, जिसके अंदर ऊंचाई भी हो वो हमारी 3D shapes होती हैं, और वैसे हमारी 2D shapes होती हैं, ठीक है। जो आप पेपर वगैरह बनाते हो वो आपकी 2D shapes होती हैं। इसी तरह से पैटर्न बता पाएगा कि एक बार ट्रायंगल लिख दिया, एक बार सर्कल रख दिया, फिर ट्रायंगल रख दिया, तो पैटर्न्स के बारे में पता चलेगी। दूसरा tangram के अंदर जो मेन जो चीज़ें होती है ना tangram और टाइल्स के अंदर, वो क्या होता है, उसको स्थानिक समझ हो जाती है, स्थानिक स्थान के बारे में समझ हो जाती है, उसको रिलेशन पता चल जाता है इसका और इसके बारे में, ठीक है। जो आप मैप वगैरह में जो सीखते थे, क्योंकि यहाँ से देखिए, यहाँ से आप बच्चा टेसिलेशन भी सीखता है। टेसिलेशन क्या होता है, जैसे ये एक बनाया हुआ है, ये आपने अलग अलग उनको ये अलग अलग टुकड़े थे जिनसे आपने टुकड़े से मिलके एक शेप बना दिया, ठीक है। तो ये टेसिलेशन होता है। ये होता है ना आपकी कई सारी ऐसी पहेली होती हैं जिसके अंदर एक पार्ट, छोटे छोटे पार्ट के अंदर बांटा होता है और उन पार्ट को जोड़ के आपको एक बनाना होता है, तो उसको ही क्या कहते हैं, टेसिलेशन कहते हैं। उसको क्या कहते हैं, टेसिलेशन, ठीक है। तो जब टेसिलेशन का आप यूज़ करते हैं तो कहीं ना कहीं आपको पोजीशन का, साइन, स्थान का, इनका पता चलता है ना। तो कहीं ना कहीं आपको ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, Ctet में यहाँ से क्वेश्चन भी आया हुआ है, इसको रखना। इसी तरह से एस्टिमेशन, एस्टिमेशन ऑफ एरिया, यहाँ से आप एरिया के बारे में एस्टिमेशन और ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, कितना बड़ा है कितना छोटा है, इन सब के बारे में एस्टिमेशन के बारे में आप समझ सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से क्लासिफिकेशन और काउंटिंग का यहाँ से आ जाएगा, क्लासीफाई कर सकते हैं आप कि ये मेरा सर्कल है, ये मेरा ट्रायंगल है, ठीक है, ये मेरा एक नया कौन सा बन गया। देखिए जो ये मेरा ध्यान से अगर आप देख पाएंगे तो जो मेरा यहाँ पे ऑरेंज कलर में है ना, ये संतरी कलर में जो ये है, जो शेप है, यही हमारी शेप बाहर बनी हुई है। तो बच्चा इस तरह से कर सकता है, उससे पूछेंगे ये बता कौन सी शेप है, है ना, ये हमारा हेक्सागन है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
Solid shapes, ये तो आपने देखा ही होगा, बहुत सारी Solid shapes होती हैं। आपका बॉल रखी होती है एक तरह से, सिलेंडर रखा होता है, क्यूब कोन रखा होता है, क्यूब रखा होता है, ठीक है, क्यूबॉइड रखा होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। इससे बच्चा क्या क्या सीख पाता है उनके बारे में बात करते हैं। पहली बात तो उसको 3D shapes के बारे में पता चलता है, ये बात समझ लेना कि किसके बारे में पता चलता है, 3D shapes के बारे में पता चलता है। उसको डिफरेंस और एसोसिएशन पता चलता है 3D और 2D shapes के बारे में, ठीक है, कि इनके बीच में क्या फ़र्क होता है, कि जैसे स्क्वायर और उसको क्यूब के बारे में अब फ़र्क पता चल जाता है कि जब चीज़ बाहर निकल के आ जाएगी, जो रियल चीज़ है वो क्यूब होगी और जो पेज पे बनाएंगे वो स्क्वायर होगा, ठीक है। इसी तरह से जो हमारा पेज पे बना हुआ है वो हमारा सर्कल होता है और जो बाहर आ जाता है वो स्फेयर होता है, गोला होता है वो हमारा। वृत्त और गोले में उनको फ़र्क पता चल जाता है। इसी तरह से आपने ये देखा होगा भैया blocks होते हैं, ठीक है, इनको किसी और का blocks भी कह देते हैं, अलग अलग बंदे हमारे पास, डेनिस का ब्लॉक कह दिया या किसी का भी कह दिया, तो ये थे। तो ये वाले अभी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये हमारे उसने ही दोबारा वही बता रहा हूँ, ये सारी जितने आपको फ़ोटोज़ हैं ये मैंने NCERT की साइट से ली हैं, तो ये उन्होंने खुद डेवलप कर रखी हैं। अब बात करते हैं सोर्टिंग। बच्चा छटाई के बारे में देखो, ये आप बच्चे खेलते हुए भी देखे होंगे, ये जुड़ते हैं, ये blocks जो होते हैं ये अलग अलग होते हैं एक दूसरे से, बच्चे इससे घर बनाते हैं, कुछ भी बनाते हैं, तो ये सारी चीज़ें करते हैं। तो इससे बच्चे को नंबर सेंस पता चलेगी, काउंट कर पाएगा बच्चा, सोर्ट कर पाएगा। सोर्ट एक जैसी चीज़ों को, सोर्ट क्या होता है, छटाई, कि पिंक पिंक उसने एक तरफ कर दी, लाल लाल उसने एक तरफ कर दी, हरी हरी उसने एक तरफ कर दी, ग्रुप कर पाएगा इसी वजह से, ठीक है। उसको नीचे ऊपर की शब्दावली के बारे में पता होगा, शीर्ष और नीचे की शब्दावली के बारे में, ठीक है। एडिशन और सब्सट्रैक्शन कर पाएगा, एक और लगा दिया तो एक और जुड़ जाएगा इसके अंदर, एक हटा दिया तो उसको पता चलेगा इन चीज़ों के बारे में, ठीक है। चलिए इसके बाद इसके क्वेश्चंस भी कराऊंगा, किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। stamping container, आपके पास बहुत सारी शेप्स होती हैं, आपके पास एक स्टैम्प होती है जहाँ से बच्चा लगा के सीखता है। जैसे ये वाली स्टैम्प है, इससे क्या बन जाएगा, इससे हमारा अगर लगाएगा ये स्टैम्प लगाएगा बच्चा तो उसका एक स्टार बन जाएगा, इसी तरह से गोला बन जाएगा। यहाँ से बच्चा पैटर्न सीख सकता है, 3D और 2D shapes के बारे में सीख सकता है। अब देखो जो स्टैम्प लगेगी वो तो होगी 2D shape, आया समझ में, लेकिन जो ये बनी है, ये स्टैम्प है, ये क्या उसकी 3D shape है, तो बच्चे को उसके बारे में पता होगा, है ना। ये स्टैम्प खुद में 3D shape है और जब ये लग जाएगी पेज के ऊपर तो वो 2D shape होगी। इसी तरह से बच्चा डाटा हैंडलिंग वगैरह के बारे में भी कर पाएगा। अब भैया समझ लो ये graph है जो आपका, graph के अंदर बच्चा क्या क्या सीख सकता है। आप अगर 5वीं क्लास की NCERT की किताब पढ़ोगे या 4थी क्लास की मैथ्स की NCERT की किताब पढ़ोगे तो उसके अंदर graph से ही हमने क्षेत्रफल सिखाया हुआ है बच्चे को, ठीक है। तो graph पे ही क्षेत्रफल आपका ज़्यादातर सिखाया जाता है, तो इस वजह से क्षेत्रफल के बारे में पता होगा। इसी तरह से आपका डेसिमल से अगर आपको डेसिमल की दशमलव की आपको गुना करनी है ना, तो बच्चा यहाँ से डेसिमल की गुना करना सीख सकता है, ठीक है। वो आप कभी कहोगे तो मैं आपको करके दिखा दूंगा, समझा दूंगा ये चीज़ें, तो ये चीज़ें सीख सकता है।
इसी तरह से फ्रैक्शन के बारे में सीख पाएगा बच्चा कि कितना, कौन सा बड़ा फ्रैक्शन है, कौन सा छोटा फ्रैक्शन है, ये सारी चीज़ें सिमेट्री और रिफ्लेक्शन के बारे में सीख पाएगा बच्चा, ठीक है। तो इन चीज़ों का याद रखना क्योंकि यहीं से पेपर आते हैं, ये पूछेंगे कि बताओ इनसे क्या चीज़ें सीख पाएंगे। पासे के बारे में, पासा क्या होता है भाई आपका 1 2 3 4 5 6 इस तरह से आपका पासा बनाया होता है। ऐड, ये जो पासा है ये हमारा किसने बना रखा है, फिर से वही बताऊंगा, एनसीईआरटी ने बच्चों के खेलने के लिए बना रखा है। इससे बच्चा number sense, comparison of number और एडिशन सब्सट्रैक्शन बच्चा यहाँ से सीख पाता है। इसी तरह से नकली मुद्रा, ठीक है, play money बच्चों के खेलने के लिए उसने कर दिया, तो एनसीईआरटी ने कुछ नोट बना दिए, सिक्के बना दिए जिससे बच्चे खेल पाएंगे। उससे क्या होगा, उससे बच्चों को रिकॉग्निशन होगी कि हमारी करेंसी एक एक्चुअली दिखती कैसी है। उसी तरह से वो एडिशन सब्सट्रैक्शन पता कर पाएंगे। इसी तरह से प्लेस वैल्यू, क्योंकि देखिए जो 10 का नोट होगा वो तो 10 वाले में जाएगी, जो 100 का नोट होगा वो 100 का, उसको हंड्रेड्स के बारे में पता चलेगा या टेंस के बारे में पता चलेगा, और 1 2 ये जो सिक्के होंगे यहाँ से उसको यूनिट प्लेस और इनके बारे में पता चलेगा, ठीक है। अब आगे चलते हैं, place value cards हैं भैया, इसी तरह से आप यहाँ से भी देख लीजिए, ये हमें प्लेस वैल्यू पैटर्न और इन सारी चीज़ों के बारे में पता चलता है, ठीक है। घड़ी से आप क्या क्या सिखा सकते हैं बच्चों को, राइट एंगल के बारे में सिखा सकते हैं, राइट एंगल बना हुआ है यार, एंगल्स के बारे में आप बच्चों को बता सकते हैं कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है। इसी तरह से डाटा हैंडलिंग के बारे में कि इतने बजे इतना टाइम था, इतने घंटे और हो गई, तो ये सारी चीज़ें। इसी तरह से उसको स्पेस और पोजीशन के बारे में उसको चीज़ें पता चल पाएंगी। इसी तरह से वो टाइम मापना सीख पाएगा। आया समझ में? तो ये घड़ी उसको पता चल पाएगी घड़ी कैसे काम करती है। अब आता है धागा और मोती। धागा और मोती से बच्चे क्या क्या कर पाएंगे, भाग करना सीख पाएंगे। उनको एक दो धागे दे दिए लंबे लंबे, उनको कहा 3 बराबर हिस्सों में बांटो, तो अब वो धागे को नापेंगे, बराबर हिस्सों में बांटेंगे, इस तरह से मतलब वो भाग करना सीख पाएंगे। कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन, मान लो कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन कैसे होगा कि दो धागे हैं बच्चों के पास में, बच्चों को ये दिखाना है 1/2 बड़ा है या 1/3 बड़ा है, तो इसके तो 2 हिस्से कर लिए, इसके 3 हिस्से कर लिए, और इसके एक हिस्से को अब इससे नाप के देखा, बताओ कौन सा बड़ा है, बच्चा कहेगा 1/2 बड़ा है, ठीक है। तो कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन होगा। अब ये कंपैरिजन ऑफ फ्रैक्शन धागों से भी कर सकता है, ये आपकी स्ट्रिप से भी करता है, paper folding से भी कर सकता है, पेपर की स्ट्रिप से भी कर सकता है। आगे आएंगी ये चीज़ें तब भी बताऊंगा मैं आपको, ठीक है। चलिए फिर आपका जाता है abacus. ये समझ लेना भैया। और एक और चीज़ बता रहा हूँ, जब हम सिखाते हैं बच्चों को तो पहले नॉन स्टैंडर्ड यूनिट से सिखाते हैं, ठीक है। बाद सीधा उनके हाथ में स्केल नहीं देते, उनको धागों से मापना ही सिखाते हैं चीज़ों को। अपने उंगलियों से नापो, अपने हाथ से नापो, पैर से नापो, इस तरह से चीज़ें सिखाते हैं उनको जब हम नापना या मापना सिखाते हैं। इसी तरह से आपका आता है abacus, गिनतारा। देखिए एक हमारे abacus जो आजकल यूज़ हो रही है, ये था टेलर abacus था। ये कौन सा था? Taylor abacus। इसके अंदर क्या चीज़ होती थी, एक तो होते हैं आपके जो abacus की आजकल क्लासेस लगती हैं वो दोनों तरफ से बंद होता है भाई, ठीक है। उसके अंदर बीड्स होती हैं, कुछ लाल होती हैं, कुछ काली होती है, इस तरह से होता है। उसके अंदर कैलकुलेशन के लिए होता है एक्चुअली वो, अगर मैं बताऊं, ठीक है, तो वो इस तरह का होता है। लेकिन जो ये वाला abacus है, इसके अंदर क्या था, इसके अंदर ये क्या होती है, ये बीड्स होती हैं, गोले गोले क्या हैं, ये बीड्स होती हैं। और एक की लंबाई इतनी ही बनाई जाती है कि उसके अंदर मैक्सिमम 9 आ सके। कितनी आ सके उसके अंदर? मैक्सिमम 9, ठीक है। तो इसके अंदर जोड़ घटा करना बच्चों को सिखाया जाता है कि भैया जैसे ये 9 से बढ़ा तो यहाँ पे चली जाएगी। तो इसके अंदर सबसे मेन चीज़ें क्या हैं, प्लेस वैल्यू बच्चे को पता चल जाएगा कि मान लो ये हमारा इकाई का अंक है, ये दहाई का अंक है, ये सैकड़े का अंक है, ठीक है, ये हमारा वंस टेंस हंड्रेड्स है, ये हमारा 1000 है, ये 10,000 है। तो बच्चा इसमें से बता पाएगा कि ये नंबर कितना है। 1 2 2 यहाँ पे हो गया, 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 है। देखो अगर आप देखोगे जो मैंने बताया आपको, 9 ही मैक्सिमम आ सकती है, 9 से ऊपर नहीं आएंगी। जैसे एक डिजिट है, डिजिट के अंदर मैक्सिमम प्लेस कौन सी होती है, 9। तो इसी तरह से इनको इतनी लंबाई दी जाती है इनको कि मैक्सिमम 9 ही आ सकती हैं इसके अंदर भी, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। तो इस तरह से ये गिन के बता देगा, तो नंबर गिन के बता देगा, उसको पता चलेगा कि जैसे ही 9 से आगे जाएगा तो एक बीट जैसे ही इससे ऊपर हुई, मान लो ये 9 होती, अब इसके अंदर एक और आ गया, कुछ जोड़ रहा है बच्चा, तो यहाँ से ये सारी बीट निकाल देगा और एक बीट इसके अंदर डाल देगा, तो वो 3 हो जाएगी, ठीक है। इस तरह से तरीके होते हैं बच्चों को जो सिखाए जाते हैं। तो यहाँ से डेसिमल के बारे में भी बात हो जाती है। डेसिमल मान लो ये कर दिया, 2 इससे बांट लिए इसके, कि ये तो पॉइंट आ गया यहाँ से, यहाँ से आपका 10वां पार्ट आ गया, 100वां पार्ट आ गया, ठीक है। तो इस तरह से डेसिमल भी सिखा सकते हैं हम बच्चों को। डेसिमल के अंदर जोड़ और घटा बच्चों को सिखा सकते हैं। geo board क्या होता है भाई? geo board होता है, एक बोर्ड होता है लकड़ी का फट्टा, उसके ऊपर कील गाड़ी होती है रेगुलर, जैसे ये कील गाड़ी हुई है उसके अंदर, ठीक है। अब उसके अंदर बच्चों को किस तरह से सिखाते हैं कि रबड़ ली, रबड़ बैंड ली, उससे बच्चों को बांध बांध के सिखाते हैं, कोई भी शेप बना दी और कोई भी इस तरह की चीज़ें बना के दिखाते हैं बच्चों को। तो अब इसके अंदर सबसे पहली बात तो ये समझना, जो शेप बनेगी 2D shape बनेगी, आया समझ में? जैसे पेज पे हम बनाते हैं उसी तरह से हम शेप इसके अंदर 2D ही बना पाएंगे, ठीक है। इसी तरह से उसको वर्टिसेस और कोण के बारे में पता चलता है कि कोना कौन सा है, कोना हमारा यहाँ से है, ठीक है। इसी तरह से वो रफली एस्टिमेट करता है एरिया। अब देखो एरिया एस्टिमेट तो कर पाएगा लेकिन रफली, पक्का पक्का नहीं कर पाएगा, आसपास ही पहुंच पाएगा। क्योंकि देखो अगर ये पूरी तरह graph की तरह इसके अंदर लाइनें खींची होती तो बच्चा गिन पाता, ठीक है, कितने स्क्वायर बने इसके अंदर। मैंने जब एरिया की, अगर आप सबने नहीं देखी मेरी वीडियो जिसके अंदर मैंने कंटेंट के अंदर बता रखा है कि एरिया क्या होता है, तो आप देख लीजिएगा उसको जाके, आपको तब ज़्यादा समझ में आएंगी ये चीज़ें कि उसके अंदर हम क्या निकालते हैं, स्क्वायर गिनते हैं मेनली हमारे, ठीक है। तो ये सेम वही चीज़ है, तो स्क्वायर वो गिन पाएगा लेकिन रफली गिन पाएगा।
इसी तरह से भैया ये डॉट शीट होती है, ये एक शीट होती है जिसके अंदर जैसे इस geo board के ऊपर तो कीलें गड़ी हुई थी, उसके ऊपर कीलें नहीं होती, उसके ऊपर डॉट्स होते हैं शीट के ऊपर, ठीक है भाई। तो ये हमारा होता है डॉट शीट। चलिए इसके अंदर रिफ्लेक्शन वगैरह के बारे में और इनके बारे में पता चल पाएगा बच्चे को। इसी तरह से आता है लास्ट में paper folding. Paper folding से बच्चा एंगल सीख सकता है और फ्रैक्शन जैसे मैंने धागे से करके बताया था, ये सारी चीज़ें सीख सकता है। चलिए अब नेक्स्ट पे चलते हैं, हम क्वेश्चंस पे चलते हैं, क्वेश्चन किस तरह के पूछे हुए हैं। देखो भाई abacus से हमने बात करी थी, abacus से बच्चा क्या क्या सीख सकता है। abacus से बस बच्चा नंबर पढ़ना सीख सकता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। Write numeral equivalent to number given in words, word वगैरह की तो बात थी नहीं, बच्चा तो यहाँ से खुद से जो देख देख के सीखेगा ना बच्चा यहाँ से, तो ये तो वही बात थी। इसी तरह से attain perfection in counting, counting में परफेक्शन हो जाएगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है। प्लेस वैल्यू, तो हमारा आंसर क्या है, 2 ही है इसका आंसर, कि बच्चा ये नहीं सीख पाएगा, ठीक है, क्योंकि गिवन वर्ड्स, क्योंकि यहाँ तो कॉपी किताब की बात आ गई ना, बच्चा वहाँ से क्या कर रहा था, वहाँ तो एक्टिविटी कर रहा था, तो कॉपी किताब की तो कोई लिखे हुए नंबर्स या वो तो उसको नहीं पढ़ने ना, उसके अंदर तो बीट्स थी, उसको गिननी है मेनली। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। हाँ भाई देखो ये सेम वही वाली चीज़ आ गई जो मैं कह रहा था आपको, graph से मल्टीप्लाई करके सिखा देते हैं। तो देखो इसके अंदर टोटल देखा जाए तो ये क्या है, ये आपका 100 है, इसके अंदर कितने हैं, 100 हैं, 1 2 3 4 5 इस तरह से आप गिनोगे तो ये टोटल 100 हैं, ठीक है। तो देखो 100 में से आपने क्या किया, 100 में से आपको ने 30 ले लिए, ये क्या लिया 30, तो ये पार्ट आपका कितना हो गया, फ्रैक्शन अगर देखा जाए ये क्या बन गया 30/100। 30/100 को काटेंगे तो ये क्या बन गया 3/10। 3/10 को आप क्या लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं 0.3। समझ में आ गया। तो ये आपका 30/100 था, इसको इन्होंने 0.3 लिख लिया। इसी तरह से इन्होंने क्या लिखा 0.2, यानी ये 20/100 था, 20/100 को 2/10 करके, 2/10 करके इन्होंने क्या लिख लिया 0.2। तो अब इन्होंने कहा कि जो गुणा होता है, गुणा करने के बाद में ये देखा कि कितने ओवरलैप हो रहे हैं चीज़ें, 0.2 0.3, तो देखा कि 0.06 आपका जो आंसर आया, ठीक है। तो बच्चों को उन्होंने यहाँ से ये सिखाया 1 2 3 4 5 6, तो ये क्या हुआ 6/100 हो गया। ये टोटल 100 थे, उनमें से 6/100, 6/100 को अगर आप बदलेंगे तो वो यही होता है 0.06, ठीक है। तो यही आ गया आपका। तो अब ये कह रहे हैं कि इसके अंदर टीचर क्या सिखाना चाह रहा है बच्चे को, किस चीज़ के ऊपर फोकस कर रहा है। तो देखो जो अगर देखा जाए तो एक तो प्रोसीजर होता है, एक कंसेप्ट होता है। कंसेप्ट तो हमारा यही है जो इन्होंने यहाँ पे सिखाया है। प्रोसीजर होता है कि वो कि भैया 0.2 मल्टीप्लाई 0.3 होता है, गिनो 2 मल्टीप्लाई 3 कर दो, ये 6 हो गया। और कितने हैं पॉइंट के बाद कितने स्थान आएंगे, 1 और 2, जितने थे जोड़ के लिख दो, 0 2 होने चाहिए तो 0 और 6 हो गया। तो इस तरह से आपका ये प्रोसीजर होता है इसको। लेकिन यहाँ टीचर प्रोसीजर नहीं सिखा रहा, टीचर कंसेप्ट सिखा रहा है। तो फिर वही वाली बात आ गई Focus more on conceptual knowledge, problem solving and less on procedural knowledge. Procedural knowledge के ऊपर उसने बात नहीं करी है, उसने ज़्यादातर बात करी है आगे दूसरी चीज़ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। आगे हमारा बच्चे को वर्टिसेस और एजेस के बारे में बताना है। तो भैया 3D solids के अंदर 3D चीज़ों के बारे में बता रहे थे, क्यूब्स के अंदर भी वही बता रहे थे, ठीक है। क्यूब तो इसी का पार्ट था। ब्लैक बोर्ड सरफेस छोड़ दो, geo board के अंदर मैंने आपको बताया था कि बच्चा आकृति और सरल आकृतियों के लंब और किनारों के बारे में बता पाएगा बच्चा, है ना, कोणों और किनारों के बारे में। तो हमने बात करी थी geo board के बारे में। इसी तरह से हमने बात करी थी geo board. Geo board इनमें से क्या चीज़ें आपकी बता सकता है, तो वही है ज्योमेट्रिकल शेप और प्रॉपर्टी, ठीक है। डिफरेंस बिटवीन 2D shapes और 3D shapes के बारे में geo board नहीं बता पाएगा, है ना। वो कौन से बता पाएंगे, वो जो पैटर्न वाला, वो स्टैंपिंग वाला था वो बता पाएगा, ठीक है, जो स्टैंप लग रही थी। लेकिन geo board तो नहीं बता सकता। geo board तो बस 2D shapes के बारे में बता सकता है, 2D shapes की जो आपकी प्रॉपर्टीज है उनके बारे में बता सकता है। ये हमने बात करी थी geo board में। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। स्क्वायर पेपर, स्क्वायर पेपर आपको ने कोई भी पेपर ले लिया, अब ये कह रहे हैं कि इसके अंदर बताओ टीचर क्या करना सिखा रहा है। तो देखो 1 10 100 1000, ठीक है। अब देख लो, सुन लो जो हिंदी वाले हैं, हिंदी वालों तुम्हारे लिए भी यही लिखा आया है, तो तुम्हें ये पता होना चाहिए। यहाँ पे ये नहीं लिखा हुआ कि इकाई दहाई सैकड़ा हजार नहीं लिखा हुआ, यहाँ पे 1 10 100 1000, तो इसलिए तुम ध्यान रखा करो इन चीज़ों का, ठीक है। तो चलो करते हैं। तो इसका क्या होगा, इसके अंदर बच्चा क्या सिखा रहा है, इसके अंदर प्लेस वैल्यू सिखा रहा है कि देखो इसकी वैल्यू क्या आएगी 3, इसकी वैल्यू क्या आएगी 30, ये क्या है 30 के बराबर और ये क्या है 3 के बराबर है। तो काम तो बिंदु का है, देखो बिंदु ही तो लगाने थे, बिंदु मैंने 3 यहाँ लगा दिए, 3 यहाँ लगा दिए, इसमें क्या फर्क पड़ा, लेकिन फर्क क्या पड़ा, प्लेस वैल्यू, कौन सी जगह आपने लगाए हैं। तो ये क्या था, कंसेप्ट ऑफ प्लेस वैल्यू, ठीक है भाई। चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। हाँ भाई देखो tangram डॉट्स पैटर्न, इनके बारे में बच्चा किस बारे में बात कर पाएगा। देखिए स्पेशियल स्थानिक समझ, tangram के बारे में मैंने बताया था ना, सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है, tangram के अंदर स्थानिक समझ बच्चा डेवलप कर पाएगा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। आगे आया है which of the following manipulative tool is required to develop symmetry. Symmetry और रिफ्लेक्शन हमने किस बारे में बात करी थी, देखिए टू साइड काउंटर कुछ नहीं होता, हमने बात ही नहीं करी। बीड्स एंड string, ठीक है, मोतियों की माला या धागा वगैरह जो हमने बात करी थी, इसके अंदर भी हम डिवीजन सिखा सकते हैं, ये चीज़ नहीं सिखा सकते। dot paper के अंदर हमने बात करी थी, dot paper में आप सिखा सकते हैं, abacus के अंदर भी प्लेस वैल्यू वगैरह सिखा सकते हैं, तो हम dot paper के अंदर सिखा सकते हैं ये चीज़। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
क्वेश्चन आया है कि 1/10 और 1/100 में कौन सा बड़ा है, बच्चों को करके दिखाना है। तो आप किससे सिखा पाएंगे? 10 बाई 10 स्क्वायर ग्रिड से, या graph, आपका जो graph होता है उससे भी सिखा पाते हैं। abacus से आप नहीं सिखा सकते ये चीज़, number chart से आप नहीं सिखा सकते। नंबर में तो 1 से लेकर 100 तक की चीज़ें होती हैं, डेसिमल के बारे में उसमें डेसिमल है फ्रैक्शन के बारे में उसमें बात ही नहीं होता। blocks, जो मैंने blocks के बारे में बात करी थी, डेनिस blocks मैंने बताया था ना, डियांस ब्लॉक लिखा हुआ भाई, डियांस ब्लॉक के बारे में अब नहीं है भाई, ठीक है, इसके अंदर हम नहीं बता सकते। इसके अंदर कैसे बता पाएंगे? 10 बाई 10 का हमने ग्रिड बना लिया, उसके अंदर से देखो अब जो हिस्सा बांटा वो ये वाला हिस्सा था वो तो 1/100 है, ठीक है, और जब 1/10 करा तो हमने क्या किया, 10 10 हिस्से ले लिए, तो हमने दिखाया ये 10/100 है, 10/100 ही हमारा क्या होता है, 1/10 होता है। आया समझ में? तो इस तरह से हम ये चीज़ सिखा सकते हैं बच्चों को। नेक्स्ट पे चलते हैं। A given rectangle and a parallelogram have the same area. Same area है, इस तरह से आप किस चीज़ से सिखा सकते हैं? एरिया के बारे में। एरिया के बारे में मैंने बताया था, परफेक्ट एरिया आपका कहाँ से सिखाया जाता है, graph पेपर। आया समझ में? याद है मैंने बताया था कि एनसीईआरटी में 5th class की अगर एनसीईआरटी खोलोगे तो वहाँ भी लिखा हुआ है। इसी तरह से लिखा हुआ है कि बच्चा क्या करता है, 4 वंस और 3 टेंस की जगह 43 बोल देता है, 34 की जगह 34 बोलना चाहिए ना उसको। तो इससे आप किस तरह से आप उसको सिखाएंगे बच्चे को, ठीक है। तो give a lots of question practice, practice मैंने बताया था कि हम देते हैं मैथ्स के बारे में, हमको सिखाया ये जाता है कि प्रैक्टिस करवाओ और ये करवाओ, लेकिन ये हमारे लिए नेगेटिव वर्ड है, ये हमको नहीं सिखाना बच्चों को। प्रैक्टिस वगैरह रियल लाइफ में हमें करवानी है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करवानी कभी बच्चे को, तो ये नेगेटिव हो गया। abacus आ गया ना पॉजिटिव हमारे पास कि हम जब रियल एक्टिविटी के थ्रू करवाएंगे तो abacus के थ्रू करवा देंगे, सेकंड आंसर है हमारा। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अब कह रहे हैं अंधे बच्चों को आप, जो हमारे दृष्टिबाधित बच्चे हैं, विजुअली चैलेंज्ड बच्चे हैं, उनमें से इनमें से किस चीज़ को आप कर पाएंगे? देखिए number chart, number chart में बच्चे ना तो उसको सुन सकते, देखो बच्चे क्या कौन से होंगे जो दृष्टिबाधित बच्चे कैसे सीख सकते हैं किसी भी चीज़ को, या तो किसी चीज़ को वो सुन पाएँ या वो किसी चीज़ को छू पाएँ, ठीक है। तो number chart को ना तो वो सुन सकते ना वो छू सकते, तो इस वजह से ये नहीं होगा। हाँ, कंप्यूटर के अंदर कंप्यूटर की आवाज़ को वो सुन सकते हैं, इसी तरह से geo board को छू सकते हैं, आए समझ में। रबड़ बैंड को वो छू सकते हैं जो geo board पे हम लगाएंगे, तो ये तो ठीक है, लेकिन number chart गलत है। इसी तरह से abacus, abacus को भी वो छू सकते हैं ना, वो लंबी लंबी सीख सी वे खड़ी हुई थी। इसी तरह कंप्यूटर और geo board, आंसर इसका यही है, ठीक है। बाकी number chart था, number chart हमारा नहीं है। हाँ, फ्रैक्शनल किट होता आपका, अगर फ्रैक्शनल डिस्क भी हमारी छू सकते हैं बच्चे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
क्वेश्चन पूछा गया है कि दो नंबर को अगर हमें एडिशन करके सिखाना है बच्चे को, ठीक है, एडिशन करना सिखाना है तो आप कैसे सिखाएंगे बताओ भाई। abacus के थ्रू मैंने बताया था ना, abacus के थ्रू आप सिखा सकते हैं बच्चों को एडिशन करना दो नंबर के अंदर, डेसिमल वगैरह के या जिसके अंदर मल्टीप्लिकेशन अगर करके सिखाना हो डेसिमल नंबर का तो आप कैसे सिखाएंगे, graph पेपर से सिखाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। graph पेपर से सिखा सकते हैं, या एक जो दूसरा था ना वो ग्रिड वाला, ग्रिड वाले से भी सिखा सकते हैं, 10 बाई 10 ग्रिड से भी सिखा सकते हैं, 10 बाई 10 ग्रिड था जो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं, क्योंकि ये 10 बाई 10 ग्रिड यही तो graph वगैरह होते हैं, और क्या होता है। चलिए अब पूछ रहे हैं कि यहाँ से हमें ये बताना है कि दो रेक्टेंगल की डायमेंशन, ठीक है, which of the following resources TLM can be used to show the two rectangle different dimension। उनकी दो अलग अलग डायमेंशन है, तो ये हम किससे सिखा सकते हैं बिना किसी फॉर्मूले के। तो स्केल वगैरह तो हमें बात करनी नहीं है स्केल वगैरह की। graph पेपर के बारे में हमने बात करनी है, बिल्कुल ठीक है, graph पेपर से हम सिखा सकते हैं, थ्रेड से हम सिखा सकते हैं। देखो भाई आपका क्या था, जो एरिया वगैरह के बारे में जो हमारी बात थी, जो हम किससे डायमेंशंस वगैरह सिखा पा रहे थे, एक तो graph से सिखा पा रहे थे और दूसरा टाइल्स से। टाइल्स वो 10 ग्राम वाली थी ना, दिखा देता हूँ एक बार आपको। देखो ये था, इसके अंदर से बच्चे को बता पा रहे थे कि ये कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है, इस तरह से आप डायमेंशंस के बारे में बता पा रहे थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। तो इसका अंदर क्या होगा, BOD, BOD कौन से में है, सेकंड में है, आंसर 2 है इसका। चलिए नेक्स्ट पे 1/3 और 1/4 कौन सा छोटा है, हम किससे, या तो हम धागे से सिखा सकते हैं बच्चों को, या हम पेपर स्ट्रिप से सिखा सकते हैं, पेपर स्ट्रिप से हम सिखा देंगे उनको। number chart से नहीं सिखा सकते, ब्लॉक से नहीं सिखा सकते, यूजिंग LCM method बाहर में गया, समझ रहे हो। LCM method से यूज़ करके हम सिखा तो सकते हैं, लेकिन वो प्रोसीजरल है, वो कंसेप्चुअल नहीं है। बच्चे को प्रोसीजर समझ में आएगा, कंसेप्ट नहीं समझ में आएगा उसको। एल्जेब्रा tiles, एल्जेब्रा tiles भैया यही हैं, जो हमारी ये टाइल्स और 10 ग्राम है ना, यही है हमारी एल्जेब्रा टाइल्स। इनसे हम क्या सिखा सकते हैं बच्चों को, फैक्टराइजेशन और क्वाड्रेटिक इक्वेशंस हम बच्चों को सिखा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। आईसीटी भैया एक जियोजेब्रा सॉफ्टवेयर होता है, वहाँ से आप ज्योमेट्री की क्लास बच्चों को कर सकते हैं। आप सर्च करके देख लेना, आपको मिल जाएगा जियोजेब्रा सॉफ्टवेयर, ठीक है। कैलकुलेटर वगैरह तो आपको पता ही होना चाहिए। देखो अगर आपको आंसर नहीं भी पता होता तो आपको पता होना चाहिए, कैलकुलेटर नहीं, वीडियो लिंक तो कैसा भी हो सकता है, कार्टून स्ट्रिप्ट सॉफ्टवेयर नहीं, तो यही है जियोजेब्रा ही है इसका आंसर है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं।
डिवाइड करना, डिवाइड करना, आप देखो ये डिवाइड कर रहा है, ठीक है, एक डिवाइड बाई हाफ, इसको कैसे सिखाएंगे आप, ठीक है, मन को डोरी से आप सिखा पाएंगे, धागे से, ठीक है ना, geo board से सिखा सकते, ना paper folding से सिखाते, ना एल्गोरिथम से सिखा सकते। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। एल्गोरिथम से सिखा सकते हैं लेकिन सिखाना नहीं है हमें बच्चे को। चलिए दो एरियाज कंपेयर करने हैं, तो एरिया को कंपेयर करने के लिए हमें क्या चाहिए, graph पेपर, है ना, याद है मैंने बताया था। चलिए फिर आपका आता है 23 और ये सारी चीज़ें आप बताओ अब क्या करोगे आप, किस तरह से उनको reading chart number chart आपको उनको सिखाओगे, ठीक है। फुल फॉर्म लिखो, वर्कशीट दो, ये हमारे लिए नेगेटिव चीज़ें होती हैं, ये हमको नहीं करवाना। उनको नंबर चार्ट पढ़वाएंगे बच्चों से, जिससे उसको पता चले कि 203 और 23 के अंदर फ़र्क क्या होता है। आगे समझ में। धन्यवाद दोस्तों, आज की क्लासेस हमारी ख़त्म हुई। I hope आपको ये पसंद आई होगी वीडियो। अगर आपको पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमारी वीडियो को लाइक करिए और कमेंट्स में बताइए अगर कुछ आपको ना पसंद आया हो, कुछ और इम्प्रूवमेंट हो सकता है। धन्यवाद।